आज आपके सामने और एक प्रोड़क्ट के रिव्यू और यूजस के साथ आई हूँ वह है नायका टी ट्री एशन्शियल ओई तो इसके बारे में हम बात करेंगे इससे पहले आप अब तक मेरे चनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और बेल बिटन को हीट कीजिए ताकि नए वीडियो आपको अपलोड होने के बाद नोटिफाई हो सके तो प्लीज लाइक, कमे भी लाउंच हुए एक महीने पहले है थिंक मैंने ये लस्ट सेयल में इसको खरीदा हुआ है आइछ एंडिपेडेंडी से लिगए वीडियो दीखा होगा तो हौल का वीडियो तो उसमें मैंने दिखाया हुआ हुआ तो आप मैं रिव्यू करने वाली हूं ये यूज करने क सेल में मुझे 325 रुपीज में मिला है और इसके साथ में यह ब्लू बॉटल में आता है यूज्वाली ऑल एशेंचेल ओईल्स थोड़े से डार्क बॉटल में ही आते हैं और इसके साथ में आपको यह ड्रॉपर आता है यह नाइस स्मेल है इसका आइंड इसके साथ में आपको एक मैन्वाल यह इंस्ट्रक्शन लीफलेट ब्याता है उसमें इसमें 7 फ्लेवर्स है 7 फ्लेवर्स का भी उन्होंने ब्रीफली हाओ तो यूज उसस और उसका इंट्रॉडक्शन दिया हुआ इस लीफलेट में तो आप देखेंगे यह टीट्र इसमें ट्राइब क्या बोलता है इसमें क्या क्या लिख़ा हुआ है as cure for almost all tropical infections and diseases it can be used to cleanse and purify the skin and nails for healthy glowing complexion tea tree oil pure essential oil keep out of reach of children avoid contact with eyes if contact occurs rinse well with cold water do not apply undiluted on skin for external use only store in a cool dry place hundred percent vegetarian अएंड इसके ऊपर आपको आपको अबस्त बिपोर का भी थेद बीर बी रिखा हुआ है तो मैं फटा-फट से पढ़ते हैं अप लिलागें क्या क्या है में लिखा हुआ है और थोड़ेurar source is of war containers on the哎f फलेट ने भी लिखा हुआ मिलेगा तो हम इसको कैसे-कैसे 运हें तू हुआ हैं अटो यूज कर सकते हैं पर ऑप क्लीनिंग के चाहिए ने पाया मुआ यहां धेवान में त्रीट्मेंट के लिए भी उसकते हैं तू इसके बारे में बात करें तो पहले ट्रीट्री ओयल को अस्ट्रेल एंप आया गया इसको हम क्यों अबुत सकते हैं इसके बॉटरिय नीम है अबने लूक को इसलिए इसको मेले लूक विए गये अव्मोद भी गया या तुटांट के उपर अपलाय करते थे क्यूरिंग की तरह तो लेटर आउन इसको ऑईल की तरह कनवर्ड किया गया और यूस किया अब हम बात करेंगे इसके users multiple users फटाफट से पहले हम head से शूरू करेंगे क्युंकि head to toe के लिए सभी users multiple uses आने वाल है तो हम पहले बालों से शूरू करेंगे आपको hair fall, hair dandruff, scalp related कोई भी इचिंग और लाइस या इचिंग स्काल्प या कोई भी बाल जडने के प्रॉब्लम हो तो आप नॉर्मल इसको आपके जो भी शांपू यूज करते हो उसमें फुल शांपू में आप जस्ट फुल बॉटल में आप तीन से चार रॉप यह डालिए और अच्छे से रि करोगी तो आपके हेर प्रॉब्लम या फंगल इंफेक्शन या बैक्टरियल इंफेक्शन डैंड्रफ जो भी हो वो क्यूर होने लगेगा और नेक्श्ट इंग आप जो भी आपको कैरियर ओल जैसे हम यूज करते हैं नॉर्मल कोकोनट ओल या बादम ओल जो हेर पैक के लि अगेलर लिएफब हो आपको हेर प्रॉब्लम या ष्किन रिलेटेटि रिलेटल या डैनर फ्रेंट में निकल जाएगा नेक्स्ट हम ब्लेटेड मतलव एक्निक के लिए दीखेंगे एक्निक लिए आप डायरेक्ट इसको एक इयर बड्ड में डिप करके आप इंपल के पॉ फेश वाश कोई भी आप फेश वाश यूज़ करो उसमें एक ड्रॉप एड़ करके अच्छे से मसाज कीजिए अगर आप यह ड्राइंग क्वालिटीज रखता है इसलिए आप अगर आपका स्किन बहुती ड्राइ नेचर वाला है तो आप रेगिलर ना यूज़ करें इसको एवरी आल्टरनेटे या थर्डे आप यूज़ करो अगर आप ट्रिट्रियोल अलर्जी किया इसका इंसिटिव स्किन वाले हो तो बेटर आप इसको पैच टेस्ट कीजिए बिफोर यूजिं या फोर आर्म की जगह आप यूज़ करिए और 24 अवर्स छोड़ जिए अगर आपको अलर्जी कि इरिटेशन या किसी तरह इसका चेंज़ नहीं नजर आए तो आप कंटिन्यू कर सकते हो आइंड नेक्स्टिंग बच्चों से दूर रखिए और यह इन्टे के लिए नहीं है वह से भी प्रिकोशन आपको लेना पड़ेगा और कभी यह डायरेक्ट यूज़ नहीं कीज़े किसी भी तरह आप यूज़ कर सकते हो या ब्यूटी के लिए या ट्रीटमेंट के लिए या अप्लिकेशन के लिए किसी भी फॉर्म इनियलेशन के लिए कभी भी आप इसक स्वीटोबाइट नहीं होंगे अलर्जिक नहीं होगा और नेक्स्ट आप अगर इसकिन अलर्जी से किन रैशे से इसकिन फंगल या बैक्टिर इंफेक्शन से एक्जी में सोरियासिस जैसे प्रॉब्लम से आप सफर कर रहे हो तो आपको बाथिंग वाटर में आप एवरी ऑगर योज़ करोगी तो जोले आपका इंफेक्शन रेडूह को लगएगा नेक्स्टांबात करेंगे जो लिबार होम रहे होगा दोने लिगेगा घ्राडियूं और लो निकाल दीजिए भाद्नulsion में यृद्नर बुस्क्रब करने शन्सक्राब लेजिए तो उसके बाद आपको जो नेल का इंफेक्शन या फंगल इंफेक्शन आपको कम होने लगेगा नेक्स तिंग आप देख सकते हैं टोनर में अगर फेस के लिए आप किसी भी आप टोनर यूज करें तो इस टोनर में आप टू तो त्री ड्रॉप्स आप मिक्स करके रख सकते हो जस्ट फेस में आप क्लीन करने के बाद स्प्रे कर दीजिए और आपका टोनर के साथ में हीलिंग एकने का ट्रीटमेंट भी होता रहेगा और नेक्स्ट आप होम में कैसे यूज कर सकते हो मतलब आप अगर होम इंसेक्ट रिपलेंट की तरह यूज करना चाहते हो तो अजस्ट एक आप कोई भी जो इस तरह के जो स्प्रे बोटल रहता है स्प्रे बोटल में आप पूरा पानी भर लीजिए उसके अंदर आप नाइका के जो ट्रीटीर ओल है इसमें आप आट्डस बूंद आप डाल दीजिए और अगर फ्लेवर चाहते हो तो आप कोई निलगिरी का तयल मतलब एकलिप्टर्स ओईल या लावेंडर जो ओईल है यह भी आप इसके अंदर डाल सकते हो आट्डस बूंद और पूरे घर में आप स्प्रे कर सकते हो तो आटमेटिकली रिफ्रेश हो जाएगा और कोई भी इंसेक्ट लाया या मॉस्किटोस कम होने दिलगे नेक्स आप यूज कर सकते हो अगर आप किचन के और बेटरूम के कबड्स अप क्लीन करते हो तो यह जो वॉटर में डाले के आपके 8-10 बूंद एक मग वाटर में आप 10 बूंद डाल दिजिए जो भी एरिया और चैसे क्लीन कर दीजिए और ढ्राय होने के लिए छ को चार पांच जाल दिज्ग चाहँ यूम क तब सकते अर्व कर दो cake की तरह भी आप यूस कर सकते धियोडरिंज कि तरह बिदे कि अpa चुछिए अब को बmost तो अब नोर्मर जो भी आप वाटर या इस तरह की जो रचे बॉट पर टोलमे रहते हैं अ पर टी τरी ओ– लेवेंडरोल दोनों को आप मिक्स करके स्प्रे बॉटल में रख दीजिए और अंदर आर्म आप अस्दान के बाद या बातिंग के बाद आप अंदर आर्म में वोल बॉडी में आप यह स्प्रे कर सकते हो अटोमेटिकली यह एंटिबैक्टेरियल एंटिफंगल का काम तो कर क्लोटिफ तरह यह एंटिसेप्टिक लोशन की तरह है शरी एंटिसेप्टिक यह य्यूंज करते हैं क्लोट वास्ट के लिए उसी तरह यह एक्ट हो जाएगा तो आप बच्छों के लिए स्पेशल यह यह यूज़ कर सकते हो अंड हमेशा अपे इस ग्रिस को ट्रावल के लिए आप इसको coconut oil में मिक्स करके आप अपलाई किजिए हील हो जाएगा next thing आपको अगर sinus problem या कोई भी respiratory disease like chest congestion या आस्थमा या breathing difficulties sneezing cold उसके लिए भी आप यूज कर सकते हो जो normal हमारे या steamer मिलता है steamer में आप जो पानी नॉर्मल पानी डाल के steam लेते हैं उसी में आप एक ड्रॉप अगर बच्चों के लिए भी अब जस्ट एक ड्रॉप डाल के आप steam ले लिजिए steam लेने से अगर लेते हैं उस्टामेटिकली फेस पे भी वह treatment करेगा एकने के लिए और अगर आप कोल्ड से सफर कर रहे हो तो डी कंजिस्टंट जैसे भी एक्ट करेगा आप जरूर ट्रॉप कीजिए बच्चों के लिए भी आप यह इनिलेशन दे सकते हो नहीं तो आप गरम टवल लेके गरम पानी में वेट कर रहो उसको और अच्छे से स्क्वीज करने के बाद उस पानी में तो उस टवल को होट टवल को स्मेल कर सकते हो ताकि अच्छे से कंजिस्टंट जो भी है वो निकल जाए तो इस तरह यह मल्टिपल यूज से तो आप जरूर यह एक पार ट्राइक किजिए अगर आप घर में डीप जला रहे हों तो भी उस दिया में को भी आप आप यूज जरूर कीजिए गा यह था मेरा कुछ यूज जो मेने ट्राइक किया हुए मेरे घर में तो इसका यह मेरा रिविव और यूज अबोड दिस ट्री ट्री ओईल नाइका ट्री ओए अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो जरूर लाइक कमेंट शेर कीजिए औ मेरे चैनल पर अल्रेडी मैंने लेवेंडर ट्री लेवेंडर अशेंशियल नाइका का मैंने रिविव किया हुआ है उसका में लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दोंगी आप जरूर चेक किजिए अगर आप यह पर्चेस करना चाहते हो तो इसका में लिंक अभू लेगा है इत बेल बटन तो नोटिफाई और थैंक्स पर वाचिंग टेकर और बाई